तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो भाई मेरी हंसी देख के आपको दोस्तों पता चल चुका होगा मैं अब क्या कहने वाला हूं। यानी कि दोस्तों भाई उड़ते उड़ते र्यूमर्स से बात निकली है और अब यहां तक पहुंची है कि भाई यश का दोस्तों कैमियो मूवी के अंदर तो हमें पहले ही पता लग चुका था कि भाई चलो होने वाला है, होने वाला है, केजीएफ से कनेक्टेड है। लेकिन लेकिन भाई अब जो बात निकल के आई है और जो मैंने थंबनेल में लिखा है भाई वो कहीं ना कहीं देखो अगर सच हो जाता है तो कसम से बोलता हूँ ये ट्रेलर अभी तक का सबसे बड़ा ट्रेलर होने वाला है। क्योंकि देखो आए दिन आए दिन यूनिवर्सल मूवीज़ का मज़ा पब्लिक ले ही रही है और आए दिन देखो कुछ ना कुछ ऐसा आ ही रहा है कि भाई वो आ गया इस मूवी में और ये आ गया इस मूवी में। लेकिन भाई अभी तक हमने ये नहीं सुना कि मूवी तो छोड़ो भाई ट्रेलर में हमने कभी ऐसा जो है देखा नहीं है कि ट्रेलर में भी हमें उस शख्स की आवाज़ या फिर उस शख्स का चेहरा दिखाया हो, ऐसा नहीं हुआ ना। एक बात देखो मैं इससे मिलती जुलती आपको बताता हूँ। देखो अभी इस टाइम पे सलार के मेकर्स ने इसका जो फर्स्ट डे फर्स्ट शो जो डिसाइड किया है वो कितने बजे किया है, मतलब 22 तारीख यानी कि कोई सा भी दिन कितने बजे स्टार्ट होता है, 12 बजे होता है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों जो इनके प्रोड्यूसर हैं यानी कि विजय साहब, उनके जो एक ज्ञानी बाबा हैं उन्होंने एक उनको टाइम दिया है यानी कि बारह बज के बाईस मिनट का फर्स्ट शो चलेगा 22 दिसंबर की रात को, यानी कि रात होते ही स्टार्ट हो जाएगा। बारह बज के बाईस मिनट पे इसका पहला शो चलेगा। अब क्या स्ट्रेटजी है भाई, क्या उनका दोस्तों एक अनुमान है ये टाइम देने का, वो तो देखो वो ही जाने। लेकिन जो टीज़र आया था दोस्तों, टीज़र भी सुबह पाँच बज के जो बारह मिनट पे आया है वो भी उन्हीं के अकॉर्डिंग आया था, उनकी कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग आया था कि किस तरीके से हमें जो है इसको रिलीज़ करना है, कि आप ही बताओ। तो उन्होंने वो टाइम बताया तब जाके उसको रिलीज़ किया गया। अब हम लोग यही सोच रहे थे यार ये क्या स्ट्रेटजी है और ये क्या मेकर्स जो है कैसी मार्केटिंग कर रहे हैं और पब्लिक को सिर्फ और सिर्फ परेशान कर रहे हैं। हालांकि यहाँ पे तो मेकर्स को अच्छे टाइम पे रिलीज़ करना चाहिए अपना जो है टीज़र कुछ भी। तो ये लोग पाँच बज के बारह मिनट, मतलब पब्लिक दोस्तों रात भर सोई नहीं होगी उस दिन, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन दोस्तों अब यहाँ पे दो चार बातें और निकल के आती हैं भाई मूवी के दोस्तों ट्रेलर की। इसका ट्रेलर <clears throat> किस दिन आपको देखने को मिलेगा? देखो दिसंबर के फर्स्ट वीक में, दिसंबर के फर्स्ट वीक में इसके ट्रेलर आने की पूरा पूरा अनुमान है। अब अगर फर्स्ट दिसंबर को आता है और सेकंड दिसंबर को आता है तो लगभग लगभग मूवी को रिलीज़ होने में दोस्तों 20 दिन बचेंगे। लेकिन साउथ में जो होता है दोस्तों वो होता है 10 से 15 दिन, यानी कि दोस्तों ये एक दिन है, वो एक ऐसा दिन है 6 दिसंबर। 6 दिसंबर अगर भाई किसी को नहीं पता होगा वो जाके सर्च कर ले गूगल पे। यहाँ पे दोस्तों एक ऐसा दिन था ये, मुझे लगता है कि ये लोग 6 दिसंबर के आसपास इस ट्रेलर को दोस्तों रिलीज़ करें, क्योंकि 6 दिसंबर और उस मूवी से रिलेटेड कुछ ना कुछ है, लेकिन क्या है वो आपको दो जो गूगल पे आप सर्च करना आपको पता लगने वाला है। अब आता हूँ दोस्तों मैं मुद्दे की बात पे।
भाई यश साहब का दोस्तों मूवी के अंदर कैमियो है पता है, ठीक है, ट्रेलर के अंदर कैमियो है ये नहीं पता है भाई। ट्रेलर के अंदर भी मेकर्स दोस्तों प्लान कर रहे हैं, यानी कि दोस्तों ये जो न्यूज़ आई है ये सलार के जो फैंस पेज बने हुए हैं, प्रभास के जो पेज बने हुए हैं, सलार के नाम से जो पेज बने हुए हैं, वहाँ से दोस्तों ये न्यूज़ निकल के आई है। और वहाँ की न्यूज़ भाई जो भी होती है गलत नहीं होती है। तो बताया जा रहा है दोस्तों या तो यश का उस ट्रेलर में हल्का सी हल्की सी मतलब झलक होगी, या फिर यश की दोस्तों <clears throat> background में आवाज़ होगी। जी हाँ, जैसे जैसे ट्रेलर आगे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे <clears throat> यश की दोस्तों उसमें जो है बैकग्राउंड आवाज़ आपको सुन सुनाई दी जाएगी। तो ये दोस्तों दो चीज़ें मेरी समझ में आ रही हैं। देखो मुझे नहीं लगता कि ये लोग ट्रेलर को दिखा रिलीज़ करेंगे और यश को दोस्तों उसमें दिखाएंगे। देखो अगर दिखाते हैं तो दो बातें होंगी, या तो पब्लिक को पसंद आएगा या नहीं आएगा। नहीं आएगा तो ये तो ये तो हो ही नहीं सकता। आएगा तो इसमें दो बातें होंगी कि उनको क्या चीज़ पसंद आएगी। देखो या तो यश का चेहरा पसंद आएगा या यश की बैकग्राउंड में आवाज़ पसंद आएगी। देखो यश का चेहरा पसंद आने की तो बात ही नहीं है, हाँ बैकग्राउंड पसंद आएगा तो इसके पीछे भी जो है दो बातें होंगी कि भाई यश की कितनी आवाज़ उन्होंने ली है, यश की कितनी आवाज़ ली है, ये बात तो हो ही नहीं सकती, क्योंकि यश का दोस्तों पूरा का पूरा वहाँ पे कैमियो लगने वाला है। और तो और भाई ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पे जो है इसका पूरा सजाया गया है इसका जो है सेट। तो दोस्तों मैं तो यार बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, आप कितना एक्साइटेड हो मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताओ। तो मिलता हूँ आपसे अगले किसी वीडियो में। And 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 thanks for watching. और फर्स्ट डे फर्स्ट शो कौन कौन देखने वाला नीचे कमेंट में ज़रूर बताना।